Hello everyone, welcome to my channel Wheel of Fortune double one double one. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे हो गाइस। सो, आज की जो रीडिंग है वो हम Tarot card reading करेंगे, you versus them की प्रेडिक्शन करेंगे। हम देखेंगे कि आपकी करंट फीलिंग्स आपके पर्सन के लिए एंड आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स आपके लिए क्या है। सो, एक टाइमलेस रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, वन बाय वन हम डिटेल में चेक करेंगे आप दोनों की करंट फीलिंग्स एक दूसरे के लिए। सो, इसे आप कभी भी देख सकते हो, इस रीडिंग को, इस वीडियो को कभी भी देख सकते हो, आप सबके लिए है, चाहे आप किसी भी जेंडर, किसी भी रिलीजन, कल्चर, एज, सिचुएशन से बिलोंग करते हो, आप सबके लिए है। पेड पर्सनल रीडिंग्स के लिए, एनर्जाइज जेमस्टोन्स मिस के लिए या बाकी डिटेल्स के लिए आप मुझे गिवन व्हाट्सएप नंबर पे, इंस्टा आईडी पर कांटेक्ट कर सकते हो। सोल पर्पस स्प्रेड की ऑफ़र चल रही है, तो अगर आप अपने सोल पर्पस को जानना चाहते हो, आप जानना चाहते हो कि you know आप इस लाइफ टाइम में इस धरती पे क्यों आए हो, ठीक है, आपकी आत्मा को कैसे आप फीड कर सकते हो, तो सोल पर्पस को जानने के लिए आप स्प्रेड करवा सकते हो अपने लिए पर्सनलाइज्ड। इसके लिए मैं ऑफ़र दे रही हूँ, बहुत सारी ऑलरेडी बुकिंग्स हो चुकी है। सो अगर आपको चाहिए आप गिवन व्हाट्सएप नंबर पे, इंस्टा आईडी पर कांटेक्ट कर सकते हो और अपनी बुकिंग करवा सकते हो। सो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग को। तो जब तक मैं शफलिंग कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ पॉजिटिव रहिएगा। We have Nine of Wands, Ace of Coins, uh, Eight of Wands. We have the Devil. Okay. So सबसे पहले चेक करते हैं आपके पर्सन या जो भी इंसान के बारे में आप सोच रहे हो उस इंसान की करंट फीलिंग्स आपके लिए, ठीक है। आपके पर्सन इस वक्त बीच में फंसे हुए मुझे नज़र आ रहे हैं विद नाइन ऑफ वॉन्ड्स। यहाँ पर एक एनर्जी दिख रही है कि ये अपने दिल और दिमाग के थॉट्स में ना फंसे हुए हैं। इनको समझ नहीं आ रहा है इन्हें किस तरफ जाना चाहिए। इनका दिल इन्हें कह रहा है कि इन्हें सेल्फलेस होकर आपके तरफ आगे बढ़ना चाहिए, ठीक है, एंड आपके साथ चीज़ों को कंटिन्यू करना चाहिए। तो उसके ही ऑपोजिट में इनका दिमाग इन्हें कह रहा है कि इन्हें आपके तरफ नहीं बढ़ना चाहिए। अगर ये आपके तरफ बढ़ते हैं तो ये अपने you know अपने लिए वो खुद गलत करेंगे, ठीक है, या अपना यूज़ करवा लेंगे। तो कहीं ना कहीं मुझे दिख रहा है कि इस पर्सन के इंडिविजुअल लेवल पे इश्यूज़ हैं। आप देख सकते हो ये जो आ, लड़की है, इसने हाथ में ना एक छोटा सा डॉल पकड़ा हुआ है। You can see this. ये जो डॉल है ना, ये इसी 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 बच्ची का चाइल्डहुड रिप्रेजेंट कर रहा है, पास्ट रिप्रेजेंट कर रहा है, जिसे इसने पकड़ के रखा है, ठीक है। तो यही चीज़ सेम आप अपने पर्सन के समझ लो कि इनकी अपने लव लाइफ में कुछ इश्यूज डेफिनेटली हुए हैं लव लाइफ से रिलेटेड। इनका कोई बुरा पास्ट है जहाँ पे हो सकता है कि इन्होंने बहुत एफर्ट दिया था, बहुत प्यार किया था, इन रिटर्न हो सकता है कि इनको कुछ अच्छा मिला नहीं, इनको चीट करा गया, इनको यूज़ करा गया, ऐसी सिचुएशंस थी। तो अब क्या हो रहा है कि वो आप पे भी उतना ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। करना चाहते हैं, दिल इनका आपका है, ठीक है, दिल से जुड़े हुए हैं आपसे, लेकिन इनका ब्रेन उन्हें बोलता है कि सेम चीज़ों को रिपीट मत करो, पछताओगे। तो इस इंसान को आपके लिए कुछ करने का इच्छा चल रहा है, कुछ स्पेशल आपके लिए करना चाहते हैं, या कुछ ऑफिशियल करना चाहते हैं इस रिश्ते को, या कुछ तो इनके दिमाग में कुछ स्पेशल वाली एनर्जी दिख रही है जो ये प्रोसीड करना चाहते हैं दिल की सुन के, लेकिन इन्हें इनका दिमाग कह रहा है कि नहीं, ये सही डिसीजन नहीं होगा, गलत मत करो, फिर से रिपीट मत करो, ठीक है, फिर अपने आप को ही दोष दोगे। तो इनके अंदर की दो आवाज़ इनको आ रही है, एक जो इन्हें आगे पुश कर रही है इस रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए, एंड दूसरी आवाज़ जो है इन्हें रोक रही है कि तुम इस रिश्ते को आगे मत बढ़ाओ, कोई एफर्ट मत डालो। तो उसमें ये बहुत ज़्यादा फंसे हुए हैं कि मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ, ठीक है। तो ये एनर्जी मुझे दिख रही है। स्टिल मुझे यहाँ दिख रहा है कि ये अपने दिल की ही सुनना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे एस ऑफ कॉइन्स की एनर्जी है और इससे ये चीज़ दिख रही है कि आपके जो पर्सन है ना, उनको ऐसा लग रहा है कि बस मेरा दिमाग मुझ पर हावी ना हो, मैं अपने दिल की सुनूँ, क्योंकि मुझे सच में प्रोसीड करना है, मुझे सच में आगे बढ़ना है। तो आपके साथ कुछ ना कुछ ये आगे बढ़ने का या आपको सरप्राइज़ देने का, आपके लिए कुछ स्पेशल करने का, इस तरीके की एनर्जी इनकी ज़रूर से ज़रूर चल रही है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं नेगेटिविटी से निकलना चाहते हैं, ठीक है। एंड इन्हें और एक कन्फ्यूजन हो रहा है करेंटली कि देखिए मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि ये पर्सन आपके लिए कुछ स्पेशल करना चाहते हैं, चाहे हो सकता है आपसे मिलने आना हो गया दूर से, या आपके साथ ट्रिप प्लान करना हो गया, डेट पे जाना हो गया, या आपको प्रपोज करना हो गया शादी वगैरह के लिए, या फिर कुछ सरप्राइज़ देना हो गया। तो इनके माइंड में ये चल रहा है कि कहीं ये अटैचमेंट की वजह से तो नहीं हो रहा, ठीक है। ये चाहते हैं कि ये जो भी जेस्चर या एफर्ट आप डालें वो आउट ऑफ लव हो, आउट ऑफ अटैचमेंट नहीं। मतलब अगर वो आउट ऑफ लव आपके लिए कुछ करेंगे या आपके लिए you know कुछ सोचेंगे तो उसमें उनका ग्रीडीनेस नहीं रहेगा, एक्सपेक्टेशंस नहीं रहेंगे। लेकिन अगर आउट ऑफ अटैचमेंट उन्होंने आपके लिए कोई एफर्ट डाला तो वो इन रिटर्न उम्मीद रखेंगे कि आपसे भी उन्हें मिले, और अगर आपसे उन्हें नहीं मिलता है वो सेम एनर्जी तो क्या बहुत डिसअपॉइंटेड हो जाएंगे, फिर वो सोचेंगे कि उन्हें अपने दिमाग का ही सोचना चाहिए था। तो कहीं ना कहीं वो इवैल्यूएट कर रहे हैं अपनी फीलिंग्स को, इमोशंस को एंड थॉट्स को सबसे पहले तो वो अपने दिल की सुनना चाहते हैं, और अगर दिल की वो सुनते हैं तो वो आउट ऑफ लव आपके लिए चीज़ों को करना चाहते हैं या आउट ऑफ लव आपके पास आना चाहते हैं। वो नहीं चाहते हैं कि उनके मन में कोई चीज़ अटैच्ड रहे एंड then उस अटैचमेंट के चलते, उस एक्सपेक्टेशंस को पूरा करने के चलते वो आपके लिए कुछ करें, क्योंकि उन्हें ये चीज़ समझ आ रही है कि अगर वो एक्सपेक्ट करके आपके लिए कुछ करेंगे और उन्हें वो चीज़ अगर नहीं मिली आपसे तो वो डिसअपॉइंटेड हो जाएंगे लाइफ टाइम के लिए, पछतावा उनके माइंड में काम करेगा। तो आपके पर्सन की माइंड की जो प्रोसेसिंग है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट दिख रही है, because ये इंसान बहुत ज़्यादा ओवर थिंकर है, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, ठीक है। ये कोई ऐसे इंसान नहीं है जो गो विद the flow वाले सोच में रहते हों और आराम से अपने लाइफ को चला रहे हैं, कोई टेंशन नहीं, कुछ नहीं, ठीक है। हद से ज़्यादा टेंशन लेते हैं, हद से ज़्यादा सोचते हैं कुछ करने के पहले, एंड uh, इनको हमेशा डिससेटिस्फैक्ट्री एनर्जी रहती है कि अगर मैंने किसी के लिए कुछ करा या मैं किसी से जुड़ा या जुड़ी और इन रिटर्न मुझे वो एनर्जी नहीं मिली तो पछतावा ही पछतावा होगा। तो ये चीज़ को अब वो रिपीट नहीं करना चाह रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ उन्हें बहुत ज़्यादा टेंशन देती है, दुख देती है अंदर से, एंड वो नहीं चाह रहे हैं कि अब ऐसा कुछ हो। तो आपके पर्सन के माइंड में हो रहा है कि अगर मैं इस इंसान को अब चाहूँगा या चाहूँगी तो सेल्फलेसली चाहूँगा या चाहूँगी, मेरे तरफ से कोई एक्सपेक्टेशंस नहीं रहेंगे, मैं बस इन्हें प्यार करूँगा करूँगी और इनके लिए करूँगी या करूँगा, इन रिटर्न मैं कोई उम्मीद नहीं रखूँगा या रखूँगी। ऐसे माइंडसेट में ये इंसान अपने आप को रखना चाह रहे हैं, अपने आप को रेडी करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। और भी कार्ड्स देखते हैं। We have the wheel of fortune. तो यस, डेफिनेटली मुझे लग रहा है कि आपके पर्सन करंटली सोच रहे हैं कि उनके खुद के you know past issues के वजह से and back and forth energies के वजह से uh, बहुत सारी चीज़ें वो फोर्सफुली कंट्रोल करके रखते हैं जिसकी नेसेसिटी नहीं है, ठीक है। इनको फील हो रहा है कि जो भाग्य में आप दोनों के लिखा होगा वो होगा ही होगा, चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो। तो उनको अब अपने माइंडसेट को चेंज करना है। वो चाह रहे हैं कि उनका अब पर्सनल माइंडसेट जो है, जो थॉट्स हैं, वो थोड़ा सा वो चेंज करे, थोड़ा सा वो फ्लेक्सिबल हो आपके साथ, ठीक है। तो ऐसे माइंडसेट में वो चल रहे हैं और डेस्टिनी में छोड़े, कोई चीज़ कंट्रोल ना करें। जस्टिस, यस डेफिनेटली आपके पर्सन रियलाइज़ कर पा रहे हैं कि उनकी इस तरीके के इनसिक्योर एनर्जीज़ के चलते, थॉट्स के चलते ये बहुत बार आपके लिए बहुत कुछ कर नहीं पाए हैं। एंड जब जब इन्होंने आपके लिए कुछ स्पेशल एफर्ट दिया है, अपने प्यार का इजहार किया है, उसके बाद बाद ये डिसअपॉइंटेड भी हुए हैं कि इन्हें नहीं करना चाहिए था, इन्होंने गलती कर दी आपके लिए चीज़ें करके, ठीक है। तो ये जो टॉक्सिक माइंडसेट है ये आपके पर्सन एडमिट कर चुके हैं कि हाँ, they have it and they have to change it, और ऐसे कभी खुश नहीं रह पाएंगे किसी के साथ। टू ऑफ कॉइन्स, यस, इनको खुद फील हो रहा है कि ये बहुत कंफ्यूज इंसान है, इनका मन बदलता है, ये कुछ भी करने जाते हैं करते हैं और फिर सोचते हैं कि उन्हें नहीं करना चाहिए था, शायद उनके लिए सही नहीं हुआ। तो कहीं ना कहीं वो एक काम पर्सन जिनको लाइफ में रिग्रेट्स नहीं है, जिनको लाइफ में गिल्ट ना हो, वैसे इंसान में ये बदलना चाह रहे हैं, क्योंकि इन्हें ऐसा फील हो रहा है कि कहीं ना कहीं ये इंसान जैसे माइंडसेट में, एनर्जी में कंटिन्यू कर रहे हैं, उसी तरीके से अगर ये कंटिन्यू करते हैं तो ये रिश्ता आपका बर्बाद होगा ही होगा, क्योंकि ये हमेशा डिसअपॉइंटेड रहेंगे किसी न किसी वजह से, छोटे से छोटे इनकन्वीनियंस की वजह से ये इंसान you know stressed रहेंगे कि आपसे नहीं हो पा रहा, और वो आपको ब्लेम करते रहेंगे लाइफ टाइम, जिससे क्या होगा, आप उनसे दूर हो जाओगे, डिटैच हो जाओगे, प्यार आप दोनों के बीच में कम हो जाएगा, क्लोजनेस आप दोनों के बीच में कम हो जाएगी, which this person don't want. ठीक है, ये चीज़ यहाँ दिख रही है। सो, चलिए अब हम देख लेते हैं आपकी करंट फीलिंग्स आपके पर्सन के लिए। ये तो आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स हमने देख ली। We have the sun, we have the wheel of fortune, we have five of pentacles, we have ace of pentacles. Okay, मुझे यहाँ पर दिख रहा है आपके करंट फीलिंग्स में कि आपकी बहुत हद तक एक पॉजिटिव माइंडसेट है इस वक्त। आप एक ऐसी एनर्जी में हो जहाँ पे आप अच्छाई को इम्पोर्टेंस देना चाह रहे हो। आपको ऐसा फील हो रहा है कि आपने लाइफ में बहुत दुख झेल लिए हैं, बहुत नेगेटिविटी अट्रैक्ट कर ली है, नेगेटिविटी को इंपॉर्टेंस दे दिया है। तो अब आपके लाइफ में जो चीज़ें अच्छी होती हैं, जो आपके फेवर में है, जिससे आप खुश रह सकते हो, वैसे आप लाइफ को आगे बढ़ाना चाह रहे हो। तो कहीं ना कहीं आप इस रिलेशनशिप की या इस इंसान की अच्छी क्वालिटीज़ को ढूंढना चाह रहे हो। आप चाह रहे हो कि वो अच्छाई को अब इम्पोर्टेंस मिले एंड उस अच्छाई के चलते जो खुशियाँ हमें मिलेगी या हम खुश फील कर पाएंगे, उसी को फील करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो आपके माइंड में एग्जिस्टिंग नेगेटिविटी या कोई भी रुकावट जो है वो निकल रहा है, क्योंकि आपको अंदर से एक फेथ आ रहा है, एक बिलीफ आपका हो रहा है कि डेस्टिनी फिक्स है, उसमें आप कोई चेंजेस नहीं कर सकते हैं। आप बस इतना कर सकते हो कि आप एक अच्छे इंसान, अच्छे लवर बन के अच्छी चीज़ों को अप्रिशिएट करके अपने लाइफ को जी सकते हो। तो कहीं ना कहीं आप फील कर रहे हो कि पास्ट एंड फ्यूचर को सोचने से ज़्यादा बेटर ये है कि हम प्रेजेंट को खूबसूरत बनाने की, प्रेजेंट में हैप्पी रहने की, स्टेबल रहने की, एक अच्छे लवर बनने की कोशिश करें। तो आपके अंदर से एक्सपेक्टेशंस धीरे धीरे ख़त्म हो रही है। आ, आपको ऐसा फील हो रहा है कि जो चीज़ें मैं अपने पर्सन से एक्सपेक्ट कर रही हूँ या कर रहा हूँ या कर रहा था बेसिकली, अब वो चीज़ ट्राई करूँ कि मैं उस इंसान को वो नरिशमेंट दे पाऊँ। ठीक है, तो आपके मन में जो चाह थी कि मेरे लिए ये इंसान ऐसा करे, ये मुझे समझे, ये मुझे इस तरीके से ट्रीट करे, करते ही नहीं हैं, अब आपको लग रहा है कि आपको कंप्लेन करके अब कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपको जो मिला है वो ज़रूरत से ज़्यादा मिला है ईश्वर से, और आगे भी जो मिलेगा वो ईश्वर की मर्ज़ी से सब अच्छा ही मिलेगा। तो क्यों ना जो चीज़ें अच्छी हैं, अगर एक कनेक्शन में, एक पर्सन में टेन परसेंट भी उसमें अच्छाई है तो उस अच्छाई को हम एम्ब्रेस करें। तो ऐसी आपकी माइंडसेट चल रही है एंड इस चीज़ के चलते ही आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं, आप ट्राई कर सकते हो इस रिश्ते पे। अगर आपको मौका मिलता है तो आप ज़रूर इस रिश्ते पे मेहनत करोगे और इस रिश्ते पे फेथ रखोगे, गिव अप नहीं करोगे, ठीक है। क्योंकि अगर ये रिश्ता सही हो रहा है, ठीक है, अगर इस रिश्ते को नया मौका मिल रहा है, अगर ये इंसान लौट रहे हैं, तो दूसरा चांस देने में कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि ह्यूमन लाइफ एक ही लाइफ है, ठीक है। तो कोई इसमें रिग्रेट्स नहीं होनी चाहिए कि हमने ऐसा क्यों करा, हमने क्यों फोर्स करा, हमने क्यों कंट्रोल करा, हमने क्यों नेगेटिव रहे। तो आप खुल के लाइफ को जीना चाहते हो, आप इस खुल के इस रिलेशनशिप में भी जीना चाहते हो, और आपके माइंडसेट यही है कि उम्मीद है आपको कि कुछ अच्छा हो जाए इस रिश्ते में, और कुछ अच्छा होने का अगर मौका मिले तो ज़रूर आप अपना हंड्रेड परसेंट डालने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। तो आपकी माइंडसेट इस वक्त पॉजिटिव बहुत दिख रही है अपने रिश्ते को लेकर, इस इंसान को लेकर। आपके मन में कोई पर्सनल ग्रजेस, कोई गुस्सा, कोई हेट्रेड, कोई डिसअपॉइंटमेंट काम नहीं कर रहा है। We have the chariot, we have death, we have judgement. Yes, so कहीं ना कहीं आपको ऐसा लग रहा है कि अगर आप इस इंसान से मिले हो किसी ना किसी वजह से भी, चाहे वो डिवाइन का वजह डिवाइन की वजह से हो या फिर एक कोइंसिडेंस हो, लेकिन इस इंसान से आप मिले हो, इनसे आपका रिश्ता बना है, तो अब आपको ये रिश्ता निभाना है, चाहे आपको इन रिटर्न कुछ मिले ना मिले, आपको अपने तरफ से ऑनेस्ट रहना है। अगर आपको लगता है कि ईश्वर आपको नया मौका दे रहे हैं इस रिश्ते को शुरू करने का, तो उसके लिए भी आपको पॉजिटिव रहना है, होपफुल रहना है, ऑप्टिमिस्टिक रहना है एंड फेथ रखना है कि आप और आपके ये पर्सन ज़रूर सही से चल पाएंगे। ये आपका कर, कर्मा है, ठीक है। तो आप कहीं ना कहीं समझ पा रहे हो कि जो भी लोग आते हैं ज़िंदगी में, मिलते हैं, जुड़ते हैं, वो कोई ना कोई रीज़न से जुड़ते हैं, और हमारा ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम किसी के लिए हार्ड फीलिंग्स ना रखें। अगर हम किसी, किसी को प्यार करते हैं और उनको अगर हम माफ़ ही नहीं कर पाए, उनको हम अपना नहीं पाए, तो फिर वो प्यार ही नहीं है। तो इस चीज़ को कहीं ना कहीं आप समझ पा रहे हो एंड अब आप थोड़ा सा you know stress free रहना चाहते हो। अब आप नहीं चाहते हो कि आपको इतना ज़्यादा चिंता करना पड़े, आप बस चाह रहे हो कि आप अपना लव लाइफ में फोकस रहोगे। आपके लवर को अगर आपकी ज़रूरत है, आपके प्यार की ज़रूरत है, आप दोगे, लेकिन इन रिटर्न आप कुछ भी एक्सपेक्टेशंस नहीं रखोगे, ठीक है। जितना आपको मिल रहा है उतने में आप खुश रहोगे, और अगर आपको लगे कि उतने में आप खुश नहीं हो पा रहे हो तो आप लाइफ में आगे बढ़ जाओगे। लेकिन स्टक होके प्रॉब्लम करना, झगड़े करना, ठीक है, उम्मीद करते रहना कि तुम बदल जाओ मेरे लिए, ये सारी चीज़ें अब आप नहीं करना चाहते हो। You are done with that, ठीक है। अब आपके अंदर वो एनर्जी नहीं है।
आपको ऐसा है कि अगर ऑटोमेटिकली होगा तो होगा, नहीं होगा तो कोई बात नहीं, लेकिन हम अपना बेस्ट वर्जन में, बेस्ट लवर की एनर्जी में हम रहेंगे, ताकि एटलीस्ट अगर हमारे फेवर में कुछ चीज़ नहीं हो रही है तो हमें ये गिल्ट नहीं होगा कि हम शायद you know अपना हंड्रेड परसेंट दे नहीं पाए, हम शायद सही तरीके से प्यार कर नहीं पाए। आप हमेशा ये फील करोगे कि नहीं मैंने तो अपना बेस्ट दिया, उसके बाद भी अगर चीज़ें नहीं हुई तो that's a different thing, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है। Friendship, nurture the bonds of friendship within your relationship and your love life will dramatically improve. ये गाइडेंस यूनिवर्स की तरफ से आपको मिल रहा है कि अगर आपको लग रहा है कि इस रिश्ते में बहुत प्रॉब्लम है, अंडरस्टैंडिंग इशू है बहुत ज़्यादा, इंसान समझते नहीं है, तो प्यार व्यार को आप भूलिए। सबसे पहले फ्रेंडशिप में फोकस करो कि कैसे आप इस इंसान के अच्छे दोस्त बन सकते हो या कैसे आप दोनों के बीच में दोस्ती बढ़ सकती है। जितना आप दोनों दोस्ती पे फोकस करोगे ना, प्यार को साइड में रख दो, लवर वाली चीज़ को साइड में रख दो, ऐसे सोचो कि ये इंसान आपके दोस्त हैं या आपके बेस्ट फ्रेंड हैं। अब आप उन्हें कैसे ट्रीट करोगे, आप उन्हें कैसे समझोगे, उनके बात को आप कैसे डाइजेस्ट करोगे, उनके डिफरेंसेस को, चीज़ों को, चॉइसेस को कैसे डाइजेस्ट करोगे। फ्रेंडशिप पे फोकस करो, ऑटोमेटिकली आपकी लव लाइफ एनहेंस होनी शुरू हो जाएगी। तो अगर आपको लगता है कि आप किसी के साथ हो लेकिन खुश नहीं हो पा रहे हो या वो इंसान आपके मुताबिक नहीं चल पा रहे हैं, तो लवर वाला जो आपका पार्ट है ना, उसे साइड में रखो, अपने अंदर के दोस्त को जगाओ एंड दोस्ती करो उस इंसान से। ऐसे रहो कि आप उनके दोस्त हो, ठीक है। उसमें रोमांटिक बात वगैरह करने की भी ज़रूरत नहीं है, जस्ट एज अ फ्रेंड आप टाइम स्पेंड करो, दोस्ती की तरह इधर उधर की गॉसिप करो, बातचीत करो, जो करना है करो, मस्ती मजाक करो, एज अ फ्रेंड करो। जितना फ्रेंडशिप आप दोनों के बीच में आएगा उतना आपका लव लाइफ बेस्ट रहेगा, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। Celebration, celebrate your achievements, you truly are gift to the universe. And yes, अगर आपको लगता है कि you know आप सही कर्म कर रहे हो, अच्छे लवर भी हो, लव लाइफ में आपने सही सब कुछ किया भी है और आगे भी आपने जो सोचा है कि करोगे उसे कंटिन्यू करो, क्योंकि आप बहुत अच्छे इंसान हो, ठीक है। एक एंजल का दिल है आपका, टू बी ऑनेस्ट, एक फरिश्ते का दिल है आपका। ये मैं बेटरिंग नहीं कर रही हूँ, जो रियलिटी है वो बोल रही हूँ, ठीक है। आपका फरिश्ते का दिल है। तो अगर आपसे कोई एफर्ट निकल रही है ना किसी और के लिए, तो वो समझ लीजिए कि उस सामने वाले इंसान के लिए वो एक आशीर्वाद है, ठीक है।
तो कभी भी किसी के लिए आप कुछ करो, किसी को प्यार करो, किसी की खुशियों का कारण अगर आप बनो, और इन रिटर्न हो सकता है कि आपको वो खुशी नहीं मिल रही है लेकिन आप किसी का कारण बन रहे हो, तो उसमें कभी डिसअपॉइंट मत होना कि आपको इन रिटर्न कुछ मिला नहीं, आपका ज़िंदगी एकदम अधूरी रह गई, ठीक है, एम्प्टी रह गई। क्योंकि वही है, आप तो फरिश्ते हो, ठीक है, आप इंसानी रूप में हो, जी रहे हो, लेकिन आपकी आत्मा एक फरिश्ते का है। तो आपका काम ही है कि इंसानों को खुशियाँ देना, आपका ड्यूटी है, उस ड्यूटी में ही आप आए हो इस लाइफ टाइम। तो अगर आपको कभी महसूस हो कि आप खोखला हो, आपने सबके लिए किया बट इन रिटर्न आपको कुछ मिला नहीं ज़िंदगी में, तो समझ लेना कि आप एक एंजल हो, आप इस दुनिया में लोगों को ज़्यादा देने आए हो। और क्योंकि सारे जिन लोगों को जिन लोगों से आप जुड़े हो, जो लोग आपकी फैमिली हो सकती है, आपके हस्बैंड वाइफ हो सकते हैं, बच्चे हो सकते हैं, लवर हो सकते हैं, आसपास के लोग हो सकते हैं, जो हो सकता है कि नॉर्मल ह्यूमन बींग्स हैं, वो कभी आपको इन रिटर्न दे नहीं पाएंगे वो सेटिस्फैक्शन, वो खुशियाँ, वो एफर्ट्स, ठीक है। तो अगर आपके साथ ऐसा आपको फील होता है कि आपके साथ बहुत बुरा हुआ, ठीक है, आपका भाग्य खराब है, भगवान ने हमेशा आपके साथ गलत करा है, तो ये चीज़ बैठ के एक बार सोच के ज़रूर देखना, ठीक है। क्योंकि आप आए हो, आप गिवर हो, आप एक यूनिवर्सल गिवर हो, आप देने ही आए हो, आप इंसान के फॉर्म में रह रहे हो, इसलिए आप डिसअपॉइंट रहते हो, क्योंकि आपको अपने अस्तित्व के बारे में, अपनी रियलिटी के बारे में ही नहीं पता कि आप एक एंजल हो। आपको लगता है कि मैं नॉर्मल ह्यूमन हूँ, जब सामने वाले इंसान को सब मिल पा रहा है तो मुझे क्यों नहीं मिल रहा दूसरों से। वो इसीलिए नहीं मिल रहा है क्योंकि आपको कोई एंजल के माफिक इंसान ही दे सकता है वो सारी चीज़ें, या कोई एंजल की एनर्जी ही आपको वो सारी चीज़ें दे सकती हैं जो आप क्रेव कर रहे हो, जो आप ढूंढ रहे हो। एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग कभी आपके लेवल पे नहीं आ सकता। एंड हो सकता है कि उसी उन्हीं लोगों के साथ आपका ज़िंदगी बाउंड हो जाता है, जिसकी वजह से आपको ऐसा लगता है कि मैं सबके लिए करता रहता हूँ, करती रहती हूँ, बट इन रिटर्न वो लोग हमें कभी समझते नहीं, वो हमें कुछ देते नहीं इन रिटर्न, बस हमसे लेते रहते हैं, ठीक है। क्योंकि एंजल्स के लिए कुछ करना, एंजल्स को कुछ देना, एंजल्स को खुश करना इतना आसान नहीं है, ठीक है, क्योंकि आप एक नॉर्मल बीइंग तो हो नहीं, ठीक है, लेकिन आप एक नॉर्मल बीइंग के बॉडी में you know kind of stuck हो। एंड स्टक भी नहीं कहेंगे क्योंकि आप इस अर्थ में आए हो खुशियाँ बांटने, खुशियाँ देने, ठीक है। तो यस, होपफुल रहो अपने लाइफ में, बट कुछ गलत आपके साथ कभी नहीं होगा, ठीक है। सो गाइस, ये थी आप लोग की रीडिंग। I hope आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो please do like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय।